तो फाइनली purnea university की ओर से एक नया नोटिफिकेशन 8 सितंबर 2021 को जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन में बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है। साथ ही साथ स्टेप बाय स्टेप बताएंगे इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं और इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आखिर क्या बताई गई है purnea university की ओर से आप लोगों को। तो सबसे पहले बता दें उन छात्र छात्राओं को जो पीजी purnea university से करना चाहते थे और 2020 में एडमिशन लिए थे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म, जी हाँ फ्रेंड्स, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप का डेट जारी कर दिया गया है। उन छात्र छात्राओं के लिए यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो जरा डिटेल्स में जानेंगे इस वीडियो में कि कहाँ से आप लोग रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, क्या गाइडलाइंस है, कितना चार्ज लगेगा। तो सबसे पहले आपको जो है गूगल पे आना है, टाइप करना है स्टडी एग्जाम 399। जैसे ही आप सर्च करते हैं सबसे ऊपर में study exam three nine nine dot com official website है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगा study exam three nine nine dot com. तो इंटरफेस कुछ इस तरह का आपको यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको purnea university से लेकर बिहार के सभी यूनिवर्सिटी का अपडेट इस वेबसाइट पर देखने को मिलता है। आपको purnea university के बारे में जानना यानी कि यूनिवर्सिटी के बारे में, तो यूनिवर्सिटी का अपडेट आपको यहाँ पर यूनिवर्सिटी वाले सेक्शन में आके आपको चेक करते रहना। देख सकते हैं Purnia university PG registration online form 2021, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको purnea university PG registration से रिलेटेड पूरी जानकारी, ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक कर सकते हैं, 9 सितंबर यानी कि कल से लेकर के 16 सितंबर 2020 तक आप जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं purnea university पीजी में। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके बाद एप्लीकेशन फीस की बात करते हैं तो पाँच सौ पचास रुपये ऑल कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए रखा गया। फीस ऑनलाइन आप पेमेंट कर सकते हैं debit card, credit card, net banking के through. Purnia university course name session देख सकते हैं 2021 से लेकर सॉरी 2020 से लेकर 22। यहाँ पर एक जो है नोट दिया गया, नोट बताया गया है स्टूडेंट को, पूर्णिया विश्वविद्यालय पीजी के सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद पेमेंट स्लिप को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के साथ माइग्रेशन की मूल प्रति पंजीयन शाखा और पूर्णिया विश्वविद्यालय पूर्णिया में जमा करना अनिवार्य होगा। माइग्रेशन की मूल प्रति अगर आप जमा नहीं करते हैं तो आपका नामांकन को जो है रद्द माना जाएगा और रद्द भी कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपको लिंक देखने को मिलता है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पेमेंट करने का, तो सिंपली यहाँ पर आप क्लिक करके ऑफिशियल वेबसाइट पे चल जाएं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ से डाउनलोड, ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर देख सकते हैं। तो पेमेंट करने के लिए सिंपली यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर आने के बाद जैसे इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो सिंपली आपको एप्लीकेशन लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है। लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करने के बाद यूजर नेम पासवर्ड डालकर लॉगिन करेंगे और पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके पेमेंट कर देंगे। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई भी डाउट्स हो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ purnea university की पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल का आइकन में ऑल नोटिफिकेशन कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप पर शेयर कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी हम आपको लाइव एक बार डाउनलोड करके ताकि बता देते हैं, कोई भी आप लोगों को डाउट्स ना हो। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन। देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड हो गया है और यहाँ पर आप लोग पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं।